स्वागत है आप सभी का मेरी एक और न्यू वीडियो में आज हम मौजूद है एमाम बाड़ा जिसको लोग भूल भूलया के नाम से भी जानते हैं नवाबों के शहर लखनव जाने की यूजना बना रहे हैं तो यहां पहुँचकर बड़ा इमाम बाड़ा देखना ना भूले नवाबों के शहर लखनव में ऐसे तो देखने के लिए कई एतिहासिक इमारते और धरोहर हैं लेकिन यहां एक ऐसी प्राचीन इमारत है जिसे देखने के लिए दूर दूर से सेलानी आते हैं इस धरोहर का नाम है बड़ा इमाम बाड़ा उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनव में स्थित यह इमारत बेहदी भव्य और खूबसूरत है बड़ा इमाम बाड़ा को भूल भूलया आसफी इमाम बाड़ा भी कहा जाता है इस इमाम बाड़े का निर्मान अवद के लोगों को रोजगार प्रदान करना भी था कहा जाता है कि इसका सेंट्रल हॉल विश्व का सबसे बड़ा वॉल्टिट चैंबर है जानते हैं इस धरोहर के बारे में कुछ महत्वपूर्ण और दिलचस्ट बातें बेहत खूबसूरत है वास्तुकला यहां आने वाला हर सैल जानी इमामबारे की वास्तुकला को देखकर दन रह जाता है यह लखनव के सबसे प्रसिद और खूबसूरत टूरिस्ट स्थलों में शुमार है जिसे देखने देश-विदेश से परियतक सालों भर आते हैं इस इमारत की वास्तुकला में मुगल कला, राजपूत और गोथ इमारत की यूरोपियन प्रभाव देखने को मिलता है इस भव्य इमारत का गुमबद नुमा हॉल लगभग 50 मीटर लंबा और 15 मीटर उचा है इमारत में बड़े बड़े जहरोखे इसकी खूबसूरती में चार चांद लगाते हैं ये जहरोखे ऐसे बनाए गए हैं कि खत धीमे भी बोले तो आपकी आवाज दूर तक सुनाई देगी इसका केंद्रिय कक्ष सेंट्रल रूम लगभग 16 मीटर चोड़ा और 50 मीटर लंबा है साथ ही यहां 9 अन्य हॉल भी है चत पर जाने के लिए लगभग 84 सीलिया है ये ऐसे रास्ते से होकर जाती है कि कई बार लोग भरम में पर जाते हैं यहां लगभग 1000 से भी अधिक इमामबारे की दिवारों के बीच स्थित गल्यारे हैं जिन्हें भूल भूल या कहा जाता है इन गल्यारों में आकर हर कोई अपना रास्ता भटक जाता है इस मारक के वास्तुकार दिल्ली के किफायत उल्ला थे इ यहां पर आप शाही हमाम बावरी देख सकते हैं जो एक गहरा कोई है यह पाच मंजिला है लेकिन यह सिर्फ दो मंजिला दिखाई देता है और बाकी के तीन मंजिले पानी में धूबा हुआ है इसे भी युनानी वास्तुकला पर बनाया गया है इसके अलावा आप यहां आ खोटे रास्तों का ऐसा जाल है जहां आकर लोग अपना रास्ता भटक जाते हैं इस इमारत को इस तरह बनाया गया है कि आज तक कोई भी वास्तुकार इसकी कौपी नहीं कर सका है भूल भुलेया में एक बार भटक गए तो बिना मार्क दर्शक की सहायता लिए बाहर आना मु मस्जिद है और ना ही मतबरा कैसे पहुँचे इमाम बारा यदि आप सड़क मार्क से जा रहे हैं तो चार बाग बस स्टेंट से यह सिर्फ पांच किलोमीटर की दूरी पर स्थित है ट्रेन से जा रहे हैं तो आप चार बाग रेलवे स्टेशन से टेक्सी आटो लेकर यहां रहता है हाला कि इस इमारत को देखने के लिए कुछ एंट्री फीज भी देनी पड़ती है आज के लिए बस इतना ही फिर मिलते हैं किसी और वीडियो के साथ हरे हमारे चैनल मोहित अवस्थी ब्लॉक्स के साथ